ગુજરાતીમાં તમારું સ્વાગત છે. હું છું બ્રિજલ શાહ આપની સાથે. મહારાષ્ટ્રમાં કોરોના કેસની આપણે વાત કરીએ તો મહારાષ્ટ્રમાં અત્યારે સૌથી વધારે આંકડો જોવા મળી રહ્યો છે. સંપૂર્ણ ભારતમાં એકસો ને સુડતાલીસ કેસ થઈ ગયા છે, પણ એનો જે સૌથી વધારે આંકડો છે એ મહારાષ્ટ્રમાં નોંધાયો છે. ત્યારે આપણી સાથે વાત કરવા માટે બીબીસી મરાઠી સર્વિસના એડિટર આશિષ દીક્ષિત છે. આશિષ, तुमच्या स्वागत आहे BBC News ગુજરાતીमध्ये.
Thank you thank you.
अ, कशा आहे तुम्ही?
एकदम मजेत। <laughs> आप कैसी हैं?
बस बढ़िया। सबसे पहले कि अ, शुरुआत हुई थी इंडिया में दिल्ली से, दिल्ली आगरा में एक केस रजिस्टर हुआ था, लेकिन उसके बाद महाराष्ट्र में एक के बाद एक इतने सारे केसेस बढ़ते गए, तो क्या रीज़न है कि एकदम से इतने केस बढ़े?
बढ़ते गए। महाराष्ट्र में एकदम केसेस बढ़ने की वजह एक टूर है, जिस टूर में 40 लोग थे, उनमें से 37 लोग महाराष्ट्र के थे और 3 लोग कर्नाटक के थे। वो एक ही प्राइवेट कंपनी के थ्रू दुबई गए थे और फरवरी के आखिरी हफ्ते में वो फरवरी वो दुबई से वापस आए। तब तक दुबई उस लिस्ट में नहीं थी जिस देश से आने वाले लोगों को हम क्वारंटाइन कर रहे थे इंडिया में। तो वो लोग एयरपोर्ट पे उतरे और अपनी गाड़ियों में बैठ के अपने अपने घर चले गए। वो पूरे महाराष्ट्र में गए, वो मुंबई गए, पूना गए, यवतमाल गए, सब जगह गए और अपने साथ कोरोना का वायरस लेके गए और इसी वजह से अचानक ये केसेस बढ़ गए। जो पूना में पहली केस रजिस्टर हुई थी, वो पहली केस भी दुबई से ही आई थी। फिर उन्होंने फिर अपने वो जब बॉम्बे से पूना आ रही थी तो ड्राइवर को हो गया, जब वो घर गई तो उनके रिश्तेदार को हो गया, तो ऐसे वो फैला। तो वो दुबई की जो एक ट्रिप है वो बहुत भारी पड़ी, पर वो सिर्फ एक ही ट्रिप नहीं है, क्योंकि महाराष्ट्र में अ, अ, सब मतलब सेकंड स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। सबसे ज़्यादा फॉरेन टूरिस्ट जो है वो इंडिया में तमिलनाडु में आते हैं और नंबर दो पे महाराष्ट्र है। वो टूरिज्म भी हो सकता है या बिजनेस की वजह से भी हो सकता है। तो जब इतनी बड़ी तादाद में लोग आते हैं तो वायरस महाराष्ट्र में ज़्यादा आया और ये भी कह सकते हैं कि उसको चेक नहीं किया गया। मतलब तमिलनाडु में तो सबसे ज़्यादा है तो वहाँ होना चाहिए था, पर महाराष्ट्र में चेक नहीं हुआ। तो इसकी वजह से नागपुर में जो केस पाया गया वो अमेरिका से आया था, फिर एक थाईलैंड का केस आया, अभी दो फिलीपींस के लोग वहाँ पे मिले। तो मुझे लगता है कि दोनों चीज़ें हैं, एक तो फॉरेन से ज़्यादा लोग भी आ रहे हैं और उनका उतना बारीकी से चेकिंग भी नहीं हुआ।
ओके, सो लेटेस्ट फिगर के हिसाब से फोर्टी टू केसेस है, तो अ, मुंबई में कितने हैं और बाकी अ, हिस्से में कितने हैं, पुणे में कितने हैं?
42 है। पुणे और आसपास का जो रीजन है, जो पिंपरी और चिंचवड़ नाम के जो छोटे-छोटे सबर्ब्स हैं, छोटे-छोटे मतलब वो काफ़ी बड़े हैं, उनकी खुद की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है। तो पुणे रीजन में टोटल 18 है और मुंबई रीजन में 14 के आसपास है, जिसमें मुंबई, नवी मुंबई, कल्याण अगर हम सब कुछ जोड़ लें तो वो 14 होते हैं। तो मुंबई और पुणे में सबसे ज़्यादा फिगर्स हैं और मुझे ये भी लगता है कि 42 लोग हमें ज्ञात हैं, इससे ज़्यादा शायद हो भी सकते हैं जो हमें नहीं पता है।
हम्म।
सरकार कह रही है कि नहीं है, बट मुझे आ, मतलब you know I am लिटिल क्या कहूँगा, मुझे मेरी खुद की शंकाएं हैं मेरे मन में, मेरे डाउट्स हैं, क्योंकि अगर हम वर्ल्ड हेल्थ रिपोर्ट के, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के भी रिपोर्ट्स देखें या फिर जो मीडिया में छप के आ रहा है, द हिंदू ने भी स्टोरी की थी, तो दुनिया में कई सारे देश हैं, जैसे साउथ कोरिया है, जो हर एक बंदे को जिसको सिम्टम्स दिख रहे हैं उसको चेक कर रहा है और उनके चेक भी बहुत जल्दी होते हैं, एक डेढ़ घंटे में रिपोर्ट आ सकती है। पर इंडिया में पर मिलियन, मतलब 10 लाख लोगों में से सिर्फ 5 ही लोगों की चेकिंग हो रही है। इसका मतलब यह है कि हम बहुत सारे लोगों को चेक नहीं कर रहे हैं। मेरे भी एक कोलीग है जिनको लग रहा था कि शायद उन्हें कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हुआ है, वो यहाँ आरएमएल अस्पताल में दिल्ली में गए थे और उन्हें कहा गया कि नहीं, आप अगर फॉरेन, किसी फॉरेनर के कांटेक्ट में नहीं आए हैं तो हम आपको चेक नहीं करेंगे। तो चेकिंग अगर और होगी तो शायद और केसेस पाई जा सकती है। अगर 42 ही केसेस है महाराष्ट्र में, उससे ज़्यादा नहीं है, तो मुझे बहुत खुशी होगी।
आपने बताया कि जो महाराष्ट्र है वो सेकंड ऐसा स्टेट है, डेस्टिनेशन है जहाँ से फॉरेन टूरिस्ट सबसे ज़्यादा आते हैं, तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं कि जो सावधानी बरतनी चाहिए थी वो बहुत ही कम बरती गई है। अभी जो फ़िलहाल गवर्नमेंट है शिवसेना की है, युति वाली गवर्नमेंट है, लेकिन नई गवर्नमेंट है, शिवसेना का ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है। हालांकि उन्होंने
सेकंड, सेकंड उनकी पहले भी रह चुकी है,
उद्धव ठाकरे के हिसाब से फर्स्ट, हालांकि उन्होंने बीएमसी हैंडल किया हुआ है, लेकिन फिर भी इतनी बड़ी महामारी है ये, कोई सिंपल इन फ्लू नहीं है या जिसकी रस्सी है या जिसका इलाज है या टेस्ट किट भी अपने पास नहीं है जैसे आप बता रहे हो वैसे, तो ये सारी चीज़ों में गवर्नमेंट कैसे रिएक्ट कर रही है, उनका रिस्पॉन्स कैसे लग रहा है?
उद्धव ठाकरे का पहला है। इसका जवाब अभी देना मुश्किल है क्योंकि अभी we are in the middle of it. उनका ये कहना, यही सवाल जब पत्र, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया, क्योंकि चीफ मिनिस्टर हर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जो अच्छी बात है मुझे लगता है, क्योंकि लोगों को अश्योरेंस मिलता है कि मेरा जो सबसे बड़ा लीडर है, he is in control, वो हर रोज़ मीटिंग्स कर रहा है, लोगों से बात कर रहा है वगैरह वगैरह। तो जब ये सवाल चीफ मिनिस्टर से पूछा गया तो उद्धव ठाकरे ने ये कहा कि हम तो बस वही कर रहे हैं जो हमें सेंट्रल गवर्नमेंट बताती है। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट अगर बताती है कि इन 14 लोगों, देशों के लोगों को क्वारंटाइन करो, तो हम उन्हीं देश के लोगों को कर रहे हैं, हम अप, अपने से कोई नहीं कर रहे हैं। हर रोज़ उन्होंने ये तक कहा कि हर रोज़ सेंट्रल गवर्नमेंट अलग-अलग चीज़ें बताती है और हमें वो सब फॉलो करना पड़ता है। तो इसमें थोड़ा सा पासिंग the buck वाला मामला भी है, मतलब वो अपने हाथ भी झटकना चाहते हैं कि उन्होंने कहा इसलिए हमने कर दिया। पर मुझे बिल्कुल लगता है कि अगर हम उन जो 40 लोग हैं जो एक ही टूर से आए थे, उन सभी लोगों में से जब एक व्यक्ति को कोरोना वायरस हुआ है पता चला, तो अगर हम और जल्दी उन, उनके साथ जो सभी लोग थे उनको ढूंढ के उनको क्वारंटाइन कर देते और वो जिन लोगों के साथ कांटेक्ट में आए हैं उन सब लोगों को भी आइसोलेशन में और जल्दी रख पाते, तो शायद ये फैलाव थोड़ा कम हो सकता था। क्योंकि अब तक जो आंकड़े हेल्थ मिनिस्टर ने बताए हैं महाराष्ट्र के, तो अब तक उन्होंने सिर्फ मुझे लगता है 600 लोगों को ही सेल्फ आइसोलेशन में, होम आइसोलेशन में रख दिया है और क्वारंटाइन कुछ 100 लोगों को किया है। तो क्या ये काफ़ी है, मुझे पता नहीं है, क्योंकि इतने बड़े स्टेट में क्या सिर्फ इतने ही लोगों के कांटेक्ट में वो सभी लोग आए थे जिन जिनको कोरोना वायरस हुआ है, पता नहीं।
तो मतलब हमारा रिस्पॉन्स टाइम कहीं ना कहीं हमें अफेक्ट किया है। मुंबई का आपने जैसे बताया, क्योंकि मुंबई में बहुत सारे गुजराती भी रहते हैं, तो मुंबई फाइनेंशियल कैपिटल है इंडिया का, बहुत सारी ऑफिसेज है, बहुत सारी चीज़ें हैं, दूसरी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री और बहुत सारी चीज़ें हैं। कल जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में उद्धव ठाकरे जी बता रहे थे कि अगर ज़रूरत पड़ी या सिटीज़न नहीं माने तो लोकल भी बंद हो सकती है, लेकिन अभी नहीं की है। ऑफिसेज, गवर्नमेंट ऑफिसेज सात दिन के लिए शटडाउन कर दी गई है।
नहीं किए हैं उन्होंने, वो भी क्लियर किया कि हमने वो शटडाउन नहीं किए हैं।
नहीं।
हम सोच रहे हैं कि क्या 50% लोग अगर गवर्नमेंट ऑफिसेस में आए तो क्या हम अपना सरकार का काम चला सकते हैं। लोकल ट्रेन की जहाँ तक बात है, एक प्रपोजल था कि क्या हम लोकल ट्रेनें बंद कर दें, पर अगर लोकल ट्रेन बंद हो जाती है तो मुंबई ठप हो जाएगी। मतलब उसमें दो तीन चीज़ें, अगर आप सिर्फ लोकल ट्रेन बंद कर दें और बाकी की चीज़ें शुरू रखें तो लोग रोड्स पे आ जाएंगे, और लोकल ट्रेन में हर रोज़ 70 लाख लोग ट्रैवल करते हैं, तो वो सब लोग मुंबई के रोड पे आ जाएंगे तो रोड की क्या हालत होगी आप समझ सकती हैं, आप खुद मुंबई से हैं, वहाँ के रोड्स बिल्कुल सफिशिएंट नहीं है, वो बहुत नैरो रोड्स हैं और वो इतने सारे लोगों को हैंडल नहीं कर पाएंगे।
हम्म। ट्रैवल करते हैं। हम्म।
तो अगर उन्हें लोकल ट्रेनें बंद करनी है तो उनको सब कुछ एक साथ बंद करना पड़ेगा, पर अब तक वो करने की नौबत नहीं आई है, ऐसा सरकार का कहना है। उनका यही कहना है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि जो लोकल ट्रेनों में, मुंबई के लोकल ट्रेनों में जो भीड़ है वो भीड़ कम हो, इसलिए उन्होंने प्राइवेट कंपनीज को कहा है कि आप सिर्फ 50% मतलब आपके आधे ही एम्प्लॉयज़ को ऑफिस में बुलाएं। वो ये भी सोच रहे हैं कि गवर्नमेंट भी ऐसा करे, बैंक्स भी ऐसा करे, और उन्होंने जो नॉन एसेंशियल दुकानें हैं उनको बंद करने के लिए कहा है। मॉल्स तो बंद हो गए हैं, जिम, स्विमिंग पूल्स वगैरह बंद हो गए हैं, थिएटर्स बंद हो गए हैं, तो वो भीड़ कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उनकी कोशिश ये है, गवर्नमेंट की कोशिश ये है कि अगर आइसोलेशन हो जाए, मतलब लोकल ट्रेन में लोग भी हो तो वो एक दूसरे को चिपक के खड़े ना रहे, एक दूसरे को चिपक के ना बैठे, लोकल ट्रेनें शुरू रहे लेकिन सेफ डिस्टेंस पे लोग रह सके, ऐसी उनकी कोशिश है।
हम्म। से
और दूसरी एक चीज़ जो उन्हें लग रही है कि अगर वैसा करेंगे, लोकल ट्रेन पूरी तरह से बंद कर देंगे तो जो आर्थिक व्यवहार है वो ठप हो जाएंगे और उसका नुकसान गरीबों को होगा, तो इसलिए वो तुरंत नहीं करना चाहिए। दूसरी टाइमिंग की भी बात है, क्योंकि ये कितने दिनों तक चलेगा हमें पता नहीं है। जैसे कि यूके में वो सोच रहे हैं कि किस टाइम पे कौन सी चीज़ें बंद करनी है, कब आपका जो अगर ये एपिडेमिक है तो वो किस टाइम पे हिट पे आएगा, मतलब पीक पे कब आएगा और तब हमें क्या क्या बंद करना है, वो टाइमिंग भी सोच रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हैं फ़िलहाल तो लोकल ट्रेनें चल रही हैं, फ़िलहाल बसें चल रही है, मेट्रो चल रही है, मोनोरेल चल रही है, लेकिन लोगों को ये आह्वान किया गया है कि आपको अगर बाहर जाना ज़रूरी ना हो तो आप ना जाएं।
आपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, ये एक सबसे बड़ा मुद्दा है मुझे लगता है मुंबई के हिसाब से। नवी मुंबई और बहुत सारी चीज़ें हमने एक्सप्लोर की है और उसको भी हम मुंबई में ही काउंट करते हैं, लेकिन बीइंग अ फाइनेंशियल कैपिटल या economic capital of the India, फिर भी मुंबई का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो इतना बढ़िया नहीं है। और कोरोना जहाँ पे आपको सेफ डिस्टेंस मेंटेन करना है, वहाँ तो ये सबसे बड़ी मुसीबत बन जाएगी, ऐसा कह सकते हैं। तो गवर्नमेंट तो ये स्टेप्स जो आपने बताया वो ले रही है। इसके साथ साथ जो लोग हैं, नागरिक है, कॉमन मैन्स है, उन लोग का रिस्पॉन्स कैसे दिख रहा है? क्या मतलब मॉल्स और वो सब तो बंद कर दिया गया है, लेकिन स्कूल्स कॉलेजेस भी बंद है इकतीस मार्च तक, लेकिन उसके सिवा कहीं पे ऐसे हो रहा है कि कुछ चीज़ें या खाना भरने के लिए पड़ा पड़ी हो रही है या और कुछ?
अभी तो अभी तो फ़िलहाल वैसा नहीं हो रहा है। आपने पहले इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की। इंफ्रास्ट्रक्चर मुंबई का मुझे ऐसा लगता है कि एक ग्लोबल सिटी के लिए या इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए बहुत ही घटिया है, क्योंकि वहाँ अब तक मतलब अभी अभी वहाँ पे मेट्रो आई है, लोकल ट्रेन अभी अभी एसी हुई है। मैं खुद मुंबई में रह चुका हूँ और मतलब इतनी भीड़ में जाना पड़ता है, आप चढ़ भी नहीं सकते, आप पाँव नहीं रख सकते हैं, इतनी मतलब इतनी हालत ख़राब है वहाँ के कम्यूटिंग की। तो वो तो अलग ही बात है, मतलब कोरोना जैसा रोग बहुत तेज़ी से फैल सकता है क्योंकि लोग ऑब्वियसली एक दूसरे से एक मीटर के फासले पे नहीं, एक मिलीमीटर के फासले पे होते हैं।
और उसमें थूकने वाली हैबिट, गंदगी, वो
तो तो, तो वो सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए ये बहुत चिंता का मामला है और मुझे ऐसा लगता है कि the government should take it very seriously. और दूसरी जो आपने बात कही कि अभी तक होर्डिंग वगैरह लोगों ने उतना नहीं शुरू किया है क्योंकि लोगों को शायद उसका सीरियसनेस भी नहीं पता चला है। लोग अभी भी यही कह रहे हैं अरे तीस चालीस तो केसेस है, क्या इतनी बड़ी बात है। तो इसकी वजह से ये भी हो रहा है कि अभी जो शहरों में, गांव में, मार्केट में अगर आप जाएंगे तो लोग दिख रहे हैं। पूना में कुछ हद तक कुछ दुकानें बंद हो गई इसलिए मार्केट प्लेसेस में भीड़ कम हुई है, लेकिन रेस्ट ऑफ द स्टेट में, इवन आप मुंबई में भी जाएंगे तो रोड पे लोग हैं, मार्केट में लोग हैं, तो लोगों को अभी उतना सीरियसनेस पता नहीं चला है। लोगों को लग रहा है कि तीस चालीस केसेस से कुछ नहीं होता है, बट हम ये भूल जाते हैं और शायद ये लोगों तक पहुंचाया नहीं जा रहा है कि एक्सपोनेंशियली बढ़ता है। इटली में भी कुछ गिने चुने ही केसेस थे, लेकिन अब उनके पास अचानक आठ, दस, तेरह, तीस, चालीस, तीस हज़ार तक वो पहुंच गए हैं।
हम्म सेम
तो तीन सौ से तीस हज़ार पहुंचने में टाइम नहीं लगता है।
ये समझ में नहीं आ रहा है। अचानक से आ, आ, लोगों को पैनिक भी गवर्नमेंट नहीं करना चाहती, इसलिए गवर्नमेंट ये नहीं बता सकते उन्हें कि हज़ारों हो जाएंगे। तो इसलिए लोग अभी भी रोड पे आ रहे हैं। जिनको वर्क फ्रॉम होम मिला है वो कर सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल अभी भी नॉर्मल लाइफ वहाँ पे जी रहे हैं। और मुझे लगता है ये चिंता की बात है, क्योंकि जितना सोशल मतलब you know जितना पब्लिक प्लेसेस में लोग और रहेंगे उतना ये रोग और फैल सकता है।
ઓકે, શુક્રિયા આશીષ, હમારે સાથ જુડ કે ये સારી ડિટેલ શેર કરને કે લીએ.
Thank you.
તો જે પ્રમાણે આશીષે કીધું એ રીતે કે થોડું સિરિયસ થવાની જરૂર છે. મહારાષ્ટ્રમાં કેસ વધી રહ્યા છે, આપણું ગુજરાત બી મહારાષ્ટ્રનું પાડોશી જ છે. સારી વાત છે કે ગુજરાતમાં હજી સુધી એક પણ પોઝિટિવ કેસ નથી નોંધવામાં આવ્યો, પણ કદાચ એ દિવસ દૂર નહીં હોય જો આપણે સિરિયસ નહીં થઈએ તો. ડબ્લ્યુએચઓના અહેવાલ પ્રમાણે બી આ જ કારણ હતું, જો સતર્કતા નહીં હોય તો જેમ ચીનથી યુરોપ થઈ ગયું કેન્દ્ર અને ત્યાં આગળ કેસીસ વધવા લાગ્યા, ઇટલીને શટડાઉન કરવાની નોબત આવી, એવી નોબત આપણે પ્રાર્થના કરીએ કે ભારતમાં આપણને ના જોવા મળે. અત્યાર માટે બસ આટલું જ. વધુ સમાચારો માટે જોતા રહો BBC News Gujarati.